चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं आज बहुत ही अलग तरीके से बहुत ही स्वाद वाला Mutton. और मैं जो भी नॉनवेज बनाती हूँ कढ़ाई में ही बनाती हूँ और इसका एक बार आप स्वाद चख लेंगे ना तो बार बार इसी तरीके से बनाएंगे और इतना टेस्टी बनता है और कढ़ाई में बिल्कुल गल भी जाता है। स्वागत करती हूँ अपनी cooking video में। और आज का जो Mutton है ना, एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। और आज की थाली में और क्या-क्या जायका होने वाला है तो चलिए देखते हैं Mutton की पूरी recipe. और यहाँ पर मैं मेंशन भी कर रही हूँ और एक के जी Mutton है। और प्याज मैं ऐसे तो 500 ग्राम लेती हूँ, लेकिन आज का जो Mutton है ना थोड़ा सा मैं गाढ़ा ग्रेवी बनाऊँगी तो 700 ग्राम प्याज ले रही हूँ। और एकदम एक प्याज का मैं चार फाँक काटी हूँ। ऊपर की जो ये होती है रूट होती है ना, वो प्याज का ज़रूर निकाल दें। और चार फाँक काट काट के चलिए मैं एक तरफ रख देती हूँ। और Mutton में जो लोग Mutton के शौकीन हैं वो पीस को अच्छी तरह से पहचानते होंगे। आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि मैं ये जो पीस दिखा रही हूँ ये Mutton का कौन सा पीस कहा जाता है। और मैं तो बनाती हूँ लेकिन उतना अच्छा से पता नहीं कि Mutton के कौन-कौन से पीस होते हैं। और जो लोग पटना में हैं तो उन लोग एक बार बोरिंग रोड में कौन सा दुकान है, साहबुद्दीन के दुकान से आप लोग ज़रूर Mutton ले, बहुत ही स्वादिष्ट Mutton उनके यहाँ मिलता है।
शहाबुद्दीन।
पैसा लगाएंगे लेकिन मतलब दाम वसूल हो जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और कोई भी Mutton या चिकन जो होता है ना, सरसों तेल में ही स्वादिष्ट माना जाता है। तो यहाँ पर मैं मेंशन भी कर रही हूँ, एक किलो Mutton में सौ ग्राम मैं सरसों का तेल डाली हूँ। जब तक सरसों तेल गर्म हो रहा है तो यहाँ पे खड़ा काली मिर्च है, जीरा है, देसी मिर्च है, तेज़पत्ता है और खड़े गरम मसाले हैं थोड़ा सा क्रश करके। जब तेल से धुआं निकलने लगे तो सारे ये मसाले को डाल देना है। फ़ोरन को हम लोग फ़ोरन ही बोलते हैं। और इसको अच्छी तरह से तेल में भूनना है। ये जो बेसिक मसाले होते हैं ना, ये Mutton चिकन में एकदम स्वादिष्ट बनाते हैं। मगर मैं कोई भी मार्केट का मसाला नहीं डालती हूँ। और उसके बाद जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो हम जितने भी Mutton है ना उसको एक से दो पानी से धो लेंगे। और जब इसका पानी निकल जाए तो ये एकदम गरम-गरम तड़के वाले तेल में डालेंगे और पाँच मिनट तक तेज़ आंच में भूनना है। Mutton की बहुत तरीके से recipe मैंने अपने यूट्यूब चैनल में भी दी है, फेसबुक पेज पर भी मेरा बहुत सा वेज और नॉन वेज की recipe है, प्लीज़ आप लोग एक बार विजिट कर लें। पटना के जितने भी फूड ब्लॉगर हैं तो मेरे पास स्पेशली जो है ना नॉन वेज की recipe की वीडियो ज़रूर शूट करने आते हैं। बहुत तरीके से मैंने Mutton की recipe दिखाई है, जिसमें मुंबई के जो ब्लैक Mutton होते हैं, चाहे राजस्थान की लाल मांस कह लीजिए, सब जो है ना पटना के फूड ब्लॉगर के चैनल में मिल जाएगी मेरी recipe. तो Mutton चिकन खास करके आ, मेरे हाथ का ज़रूर लेकर के जाते हैं सब लोग। तो चलिए जो लोग नॉन वेजिटेरियन है ना तो आज की जो वीडियो उन लोग के लिए है। तो Mutton को भूनते हुए दस मिनट हो गए हैं, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। और बेसिक मसाले से मैं नॉनवेज बनाती हूँ, जिसमें अदरक, लहसुन, जीरा और काली मिर्च पीस करके मैं रखती हूँ। इसी मसाले से मैं जो भी recipe बनाती हूँ, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। और साथ में यहाँ पर दो चम्मच हम तीखी वाली लाल मिर्च डालेंगे। स्वाद के अनुसार जितना मतलब हल्दी लगेगा उतना डालेंगे। देगी मिर्च ज़रूर डालें। देगी मिर्च से स्वाद बहुत अच्छा आता है। और एक कमेंट्स आ रहा था कि धनिया नहीं डालती हैं। तो देखिए मैं रोस्टेड मसाला अलग से तैयार करके रखती हूँ, इसमें और भी मसाले जाएँगे, लेकिन एकदम घर के बनाए हुए मसाले जो Mutton मसाला मैं बना करके रखती हूँ। तो वीडियो के एंड तक आप लोग बने रहिएगा। और अभी तेज़ आंच पे ना मुझे पाँच मिनट तक भूनना है और इस मसाले के साथ। और अभी जो है ना इसमें हम प्याज नहीं डालेंगे, थोड़ा सा मसाला के साथ ना हम Mutton को पकाएंगे पाँच मिनट तक। और गरम मसाला का तड़का डालने से Mutton का जो फ्लेवर है ना बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। और साथ में स्वाद के अनुसार नमक डाल दें, जब मसाले डालने के बाद ही नमक डालें। छोटी छोटी टिप्स को फॉलो कीजिएगा ना तो आपका कोई भी recipe, चाहे वेज recipe भी बहुत स्वादिष्ट बनेगा। और नॉन वेज की recipe मैं नहीं डाल रही थी, लेकिन जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं उन लोगों का काफ़ी रिक्वेस्ट आया, मैसेज भी आया कि नहीं आपके हाथ का आप नॉन वेज की भी recipe ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए सबका ख्याल रखना पड़ता है, आप लोग मेरी फैमिली हैं तो सबका ख्याल रखते हुए मैं आज Mutton की recipe शेयर कर रही हूँ। और जब ये मसाले में से अच्छी तरह से ये तेल निकलने लगे तो एकदम गैस का फ्लेम कम कर देंगे। उसके बाद जितने भी कटे हुए प्याज है ना तो हम डाल देंगे। तो बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि कढ़ाई में कैसे Mutton को गला लेती हैं। तो देखिए ये प्याज का एक टिप्स रहता है कि आपको ना मतलब प्याज के साथ Mutton को पकाना रहता है। जैसे जैसे आपका प्याज गलेगा ना Mutton उसी के साथ गलेगा, लेकिन एकदम धीमी धीमी आंच पर पकाएं। Mutton को तेज़ आंच में पकाएंगे एक तो स्वाद भी नहीं लगेगा और Mutton भी मतलब आधा कच्चा रह जाएगा। तो सारे मसाले डालने के बाद ना ऊपर से प्याज डाल देना है और गैस का फ्लेम एकदम से लो कर दे और धीमी धीमी आंच पर ये पकता रहेगा। जितना देरी तक किसी धीमी आंच पे पकाएंगे Mutton उतना ही गलेगा और इसका जो मसाला का फ्लेवर है ना बहुत अच्छा आएगा। बीच बीच में हम चलाते भी रहेंगे हर पाँच मिनट के बाद। और देखिए पाँच मिनट हो गया है, फिर से इसको चला देते हैं। तो ये प्याज थोड़ा थोड़ा मतलब गलने लगा है। तो चलिए फिर से दस मिनट के बाद हम चला लेते हैं। तो देखिए अब किनारे से तेल भी सेपरेट होने लगे हैं। तो इसी तरह हम धीमी धीमी आंच पे तब तक हम पकाएंगे जब तक कि ये प्याज जो है ना एकदम से गल नहीं जाए मसाले के साथ। और ये जब प्याज पूरा गल जाएगा ना तो समझिए कि Mutton आपका आधा तैयार हो गया है। तो चलिए यहाँ पर मैं धनिया पत्ता की चटनी पीस लेती हूँ। कोई भी नॉनवेज थाली में ना धनिया पत्ता की चटनी बहुत ज़रूरी होता है, बहुत स्वादिष्ट लगता है। लेकिन सिर्फ हरी मिर्च, धनिया और ऊपर से थोड़ा सा नींबू डाल दें।
और कुछ नहीं डालें, धनिया पत्ता का चटनी नॉन वेज में इसी तरह से स्वादिष्ट लगता है। तो यहाँ पर चलिए मैं पीस ली हूँ धनिया पत्ता की चटनी और आज मैं सलाद थोड़ा सा दूसरा रहेगा नॉनवेज के साथ तो आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहेंगे। और यहाँ पर चलिए भर के मैं नींबू डाल देती हूँ, चटपटा सा चटनी भी यहाँ पर तैयार है। खासकर नॉनवेज चाहे वेज थाली में भी इस तरह की चटनी बनाए, बहुत स्वादिष्ट लगती है। और इधर चलिए Mutton भी चेक कर लेती हूँ और देखिए एक दो बीज भी चला गया तो चलिए इसको स्पून की हेल्प से निकाल दे। और यहाँ पर देखिए इस तरह से चटनी अगर सिलबट्टा रहे ना तो सिलबट्टे में और भी स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए कोई नहीं, चटनी पीस के यहाँ पे तैयार है। अब फिर से हम चेक कर लेते हैं तो देखिए अब इसका कलर आप देख सकते हैं ना कितना मतलब एकदम प्याज गल रहा है। तो अभी जो है ना सेवेंटी परसेंट प्याज गले हैं और अभी पूरा जो है मुझे प्याज गलाना है। तो अभी मैं 10 मिनट तक और धीमी आंच पर पकाऊंगी। तो एक के जी Mutton पकाने में कढ़ाई में आपको 45 मिनट का समय दे। 45 मिनट में ना आपका Mutton जो है ना एकदम कुकर के जैसा पक के तैयार हो जाता है। मेरी मम्मी बोलती थी कि कुकर में बस दो सीटी लगा के कोई भी खाना ना स्वादिष्ट नहीं बनता है, कढ़ाई में बनाओ, पेशेंस के साथ बनाओ, बहुत स्वादिष्ट बनेगा। तो चलिए यहाँ पर जो ये मसाले हैं ना, तो ये Mutton मसाला मैं घर में तैयार कर के रखती हूँ, इसकी भी प्रॉपर वीडियो है। तो जिसमें ये खड़ा धनिया है, काली मिर्च है, जितने होल स्पाइसेस हैं, जीरा है, सबको रोस्ट करके, और इसमें थोड़ा सा देसी मिर्च भी है, तो सबको रोस्ट करके मैं पाउडर बना करके रखती हूँ। मैं कोई भी मार्केट का मसाला नहीं डालती हूँ, वो सब मसाले ना बाज़ार के जो मसाले होते हैं ना उससे टेस्ट बहुत ख़राब आ जाता है। तो चलिए यहाँ पर ये Mutton जो है ना एकदम प्याज के साथ एकदम गल गया है, तो इसको और भूनेंगे जब तक कि एकदम से तेल नहीं सेपरेट होने लगे। और मैं तोड़ करके भी दिखाऊंगी कि Mutton जो है ना मेरा 80 परसेंट पक गया है। चाहे तो भुना हुआ भी खाएं, जिसमें कलेजी भी है, गुर्दा भी है, बहुत सारे पीस भी हैं। तो आ, मैं जब भी Mutton बनाती हूँ तो बहुत सारे आप लोगों के कमेंट्स भी आते हैं कि रोटी नहीं है, तो देखिए आज तो मैं रोटी भी बना दी हूँ और फ्राई Mutton भी निकाल दूँगी, तो रोटी के साथ लोग खा लेंगे। तो चलिए इसको तोड़ के दिखाती हूँ। थोड़ा सा मैं पानी डाल दी हूँ क्योंकि गर्म है। और आप देख सकते हैं ना Mutton कितना अच्छा से गल गया है। और Mutton की क्वालिटी भी होना बहुत अच्छा ज़रूरी होता है, और इसीलिए मैं सजेस्ट करती हूँ कि बोरिंग रोड में शहाबुद्दीन जी के यहाँ से आप लोग ज़रूर Mutton लें। जो लोग पटना में मतलब बोरिंग रोड के आसपास रहते हैं उनके लिए बहुत नज़दीक भी होगा और बहुत अच्छा रहता है उनका Mutton. तो चलिए यहाँ पर Mutton बन करके तैयार है, तो थाली के साथ दिखाती हूँ कि Mutton कैसा बना है। और Mutton में GRAVY भी लगा लें, मैं जब भी GRAVY लगाती हूँ तो गर्म पानी से लगाती हूँ। और देखिए यहाँ पर ये GRAVY लगाने के बाद 10 मिनट में और Mutton पकाई हूँ। और यहाँ पर देखिए ये Mutton एकदम यम्मी सा बन करके तैयार है। तो चलिए अब Mutton हो और उसमें चावल ना बने तो लोगों को खाने में मज़ा भी नहीं आता है। तो हमेशा की तरह लगा देती हूँ गर्मा गर्म चावल। और रोटी लोग फ्राई ये कलेजी के साथ खा लिए हैं, इसलिए मैं रोटी नहीं इंक्लूड कर रही हूँ। थाली भी लगाती हूँ तो बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि रोटी नहीं है तो रोटी देखिए सुबह नाश्ते में बना लेती हूँ, इसीलिए थाली में रोटी नहीं रहता है। और जो लोग एक टाइम खाते हैं ना तो रोटी चावल मिला करके खाते हैं, इसलिए मैं बोल दे रही हूँ वीडियो के माध्यम से। और यहाँ पर चलिए गर्मा गर्म ये देख सकते हैं ना ग्रेवी। तो Mutton का ऐसा नहीं है कि मैं एक ही तरीके से बनाती हूँ, बहुत तरीके से मैं Mutton की recipe दे चुकी हूँ अपने यूट्यूब चैनल में भी, फेसबुक पेज में भी आप लोग के सामने ला रही हूँ धीरे धीरे। और ये Mutton की आप ग्रेवी देख सकते हैं ना, तो चावल जो लोग नहीं खाते हैं तो गरम गरम रोटी के भी साथ खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। और यहाँ पर चलिए निकाल देती हूँ। और ऐसा नहीं कि एक पर्सन के लिए है, लोग यहाँ पर निकाल निकाल के खाएंगे भी, दो आदमी का और भी खाना है। और यहाँ पर चलिए लगा देती हूँ। तो और आज का सलाद में ना आज सैलड पत्ता भी है, तो गर्मी आ गया है ना तो इसको खाएं, इसमें विटामिन सी रहता है जो काफ़ी हेल्थ के लिए बेनिफिशियल है। साथ में लच्छे वाले प्याज हैं और ऊपर से मैं ये धनिया पत्ता वाला चटपटा सा चटनी लगा दूँगी। और मेरा गला ख़राब है तो इसीलिए बोलने में थोड़ी दिक्कत हो रही है। तो चलिए यहाँ पर चटनी लगा देती हूँ ऊपर से। सर्व करने का इस तरह से तरीका होता है सैलड पत्ते का, मैं इसी तरह से सर्व करती हूँ। और यहाँ पर थाली बन करके तैयार है। I hope कि आज की Mutton की recipe पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें, नया है तो फॉलो कर लें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलती हूँ कल एक अच्छे से।